तो गाइस स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा गाइस कि अगर आपने let's crack it with ABHISHEK GUPTA का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और let's crack it with ABHISHEK GUPTA का free telegram channel भी है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप इसको भी जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इससे पिछले वीडियो में हम लोगों ने अप टू 50 क्वेश्चंस कवर कर लिए थे GENERAL STUDIES के, और आज उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं इस वीडियो से। तो 50 क्वेश्चंस तक हमने डिस्कस कर लिए, तो देखते हैं फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन से लेके सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन तक इस वीडियो में। तो देखिए फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि किसको हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का फादर कहते हैं? महात्मा गांधी जी को, जवाहरलाल नेहरू को, बी आर अंबेडकर को या राजेंद्र प्रसाद जी को। तो सही आंसर है option number C, doctor B R Ambedkar. तो उनको हम फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। नेक्स्ट आता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया अडॉप्ट किया गया था किस तारीख में? तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया अडॉप्ट किया गया था 26 जनवरी 1950 को, फिफ्टींथ अगस्त 1947 को, ट्वेंटी सिक्स नवंबर 1949 को या थर्टीथ जनवरी 1948 को। तो इसका सही आंसर है ट्वेंटी सिक्स नवंबर 1949। तो अगर आप देखेंगे प्रियम्बल में तो उसमें लिखा हुआ भी है लास्ट में कि on this day of twenty six November 1949 we adopted enacted our constitution. तो हमने जो है अपने संविधान को अडॉप्ट किया, इनेक्ट किया, लागू किया कब? 26 नवंबर 1949 को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which part of the constitution deals with fundamental rights. तो इनमें से कौन सा पार्ट ऐसा है जिसमें फंडामेंटल राइट्स हैं? अब देखिए पार्ट 1 जो है वो बात करता है यूनियन एंड इट्स टेरिटरी की, पार्ट 2 बात करता है सिटीजनशिप की, और फिर पार्ट 3 बात करता है किसकी? फंडामेंटल राइट्स की। तो पार्ट 3 जो है वो इसका सही जवाब है कि पार्ट 3 के अंदर फिर फंडामेंटल राइट्स आते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो कॉन्सेप्ट है जुडिशियल रिव्यू का, ये हमने कहाँ से लिया है? तो जुडिशियल रिव्यू का कॉन्सेप्ट आर्टिकल 13 के तहत हमने यूनाइटेड स्टेट्स के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। तो यूएस कॉन्स्टिट्यूशन से जो कॉन्सेप्ट है जुडिशियल रिव्यू का उसको लिया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which schedule of the constitution deals with official languages. तो ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो संविधान के अंदर मेंशन्ड हैं तो उन लैंग्वेजेस में किस लैंग्वेज को शेड्यूल लैंग्वेज माना जाता है? तो सेवेंथ शेड्यूल को, एट्थ शेड्यूल को, नाइन्थ शेड्यूल को या टेंथ शेड्यूल को। तो अभी जो संविधान के अंदर लैंग्वेजेस मेंशन्ड हैं वो इनमें से किस शेड्यूल में मेंशन्ड है? तो वो मेंशन्ड है एट्थ शेड्यूल में। तो एट्थ शेड्यूल जो है वो लैंग्वेजेस के लिए शेड्यूल्ड है। नेक्स्ट आता है कि हाईएस्ट वाटरफॉल इन इंडिया, जो हाईएस्ट वाटरफॉल है भारत में वो इनमें से कौन सा है? जॉग फॉल्स है या नो कलीखाई फॉल्स है, फिर कुंचिकल फॉल्स है या फिर दूध सागर फॉल्स है। तो जो हाईएस्ट वाटरफॉल है भारत में वो कुंचिकल फॉल्स है। तो कुंचिकल फॉल्स इसका सही जवाब है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि what is the largest inland salt water lake in India. तो लार्जेस्ट जो एक इनलैंड यानी कि ज़मीन के अंदर अगर आप देखेंगे, भारत के अंदर अगर आप देखेंगे तो सबसे अंदर अगर हम देखें तो सॉल्ट वाटर लेक सबसे बड़ा कौन सा है? तो चिलिका लेक है, पुलिकट लेक है, सांभर लेक है या वुलर लेक है। तो सॉल्ट वाटर लेक जो सबसे बड़ा है इनलैंड में वो सांभर लेक है जो कि जयपुर के पास है। यहाँ से बहुत बड़ी मात्रा में नमक का भी निर्माण किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कार्डमम हिल्स जो इलायची पहाड़ियाँ हैं, कार्डमम हिल्स हैं, ये कहाँ पे लोकेटेड हैं? तो कार्डमम हिल्स केरला के अंदर लोकेटेड है। और कौन सा स्टेट ऐसा है जिसके पास लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर है भारत में? मध्य प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश है, महाराष्ट्र है या उड़ीसा है? तो मध्य प्रदेश इसका सही जवाब है कि लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर जो है, सबसे ज़्यादा जो जंगल का क्षेत्र आपको मिलेगा वो कहाँ मिलेगा? मध्य प्रदेश में मिलेगा। फिर नेक्स्ट आता है जो सियाचिन ग्लेशियर है, ये कहाँ पे लोकेटेड है? सियाचिन ग्लेशियर हिमाचल प्रदेश में है, उत्तराखंड में है, लद्दाख में है या सिक्किम में है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी लद्दाख। तो सियाचिन ग्लेशियर लद्दाख में अवस्थित है, लद्दाख में स्थित है। फिर नेक्स्ट आता है कि which country is not a member of BRICS. तो ब्रिक्स का इनमें से कौन सा देश एक ऐसा है जो मेंबर नहीं है? तो ब्राज़ील, रशिया, इंडोनेशिया या चाइना। तो आपको बताना है, इसका सही जवाब है इंडोनेशिया। तो इंडोनेशिया ब्रिक्स का मेंबर नहीं है। नेक्स्ट आता है कि सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? सार्क का हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में है। फिर नेक्स्ट आता है कि इंडिया की जो लुक ईस्ट पॉलिसी थी वो किसके समय पे स्टार्ट की गई थी? तो जिस टाइम पे प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे, पीवी नरसिम्हा राव थे, अटल बिहारी वाजपेयी जी थे या मनमोहन सिंह जी थे। तो जब पीवी नरसिम्हा राव भारत के प्रधानमंत्री थे तो उस टाइम पे भारत ने लुक ईस्ट पॉलिसी को स्टार्ट किया था और उसको लुक ईस्ट पॉलिसी को फिर बाद में एक्ट ईस्ट पॉलिसी भी कन्वर्ट कर दिया गया कि अब हम सिर्फ देखेंगे नहीं पश्चिम की तरफ, सॉरी पूर्व की तरफ, अब हम उनके साथ जो रिलेशंस हैं उनको भी इम्प्रूव करेंगे। ईस्ट का मतलब आ गया कि ईस्ट में सभी स्टेट कंट्रीज आ जाते हैं जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस हैं, प्लस जो चाइना है, ये सब देश जो हैं इसके अंदर आ जाते हैं। फिर नेक्स्ट आता है कि which country is not a permanent member of United Nations Security Council. तो इनमें से कौन सा देश ऐसा है जो यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल का, यूएनएससी का एक परमानेंट मेंबर नहीं है, एक स्थायी सदस्य नहीं है। तो देखिए पाँच देश हैं, यूएस, यूके, यूएसएसआर यानी कि रशिया और फ्रांस और चाइना। तो चाइना तो है, फ्रांस है, रशिया है, जर्मनी नहीं है। जर्मनी ने भारत के साथ मिलकर एक जी फोर ग्रुप बनाया हुआ है जिसमें चार देशों का एक ग्रुप बनाया हुआ है और उस चार देश कोशिश करते हैं कि उन चारों में से किसी भी देश को जब सदस्यता मिलेगी, अगर कोई दावा करता है सदस्यता पाने का यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में, तो बाकी तीन देश जो हैं उसको सपोर्ट करेंगे। तो दो देश तो यही हैं, जर्मनी और इंडिया, इस जी फोर ग्रुप के। बाकी दो देश और कौन से हैं जी फोर ग्रुप के, वो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे।
फिर नेक्स्ट आता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस। ये लॉन्च किया था भारत ने, किसके साथ मिलके? भारत ने फ्रांस के साथ मिलकर 2015 में जब पेरिस एग्रीमेंट हुआ, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हुआ, उसी के तुरंत बाद ही हमने इंटरनेशनल सोलर अलायंस को लॉन्च किया था भारत ने फ्रांस के साथ मिलकर। फिर एक टर्म आता है रेपो रेट। तो रेपो रेट किस चीज़ से रिलेटेड है? जब बैंक्स बोरो करते हैं आरबीआई से, पैसा उधार लेते हैं आरबीआई से, तब का है क्या? या बैंक्स कस्टमर्स को जब पैसा देते हैं तब रेपो रेट लगता है, या फिर जब गवर्नमेंट लेती है आरबीआई से पैसा उधार तब रेपो रेट लगता है, या lending by banks to government, या जब बैंक्स जो हैं वो लेंड करते हैं किसको? गवर्नमेंट को। तो उसका सही जवाब है borrowing by banks from RBI. तो आरबीआई जिस रेट पर पैसा बैंक्स को देता है उसको रेपो रेट कहते हैं, और जब बैंक्स अपना कुछ पैसा आरबीआई में रखते हैं तो उसको रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि नीति आयोग ने किसको यहाँ पे रिप्लेस किया है? प्लानिंग कमीशन को, फाइनेंस कमीशन को, आरबीआई को या नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल को? तो नीति आयोग ने रिप्लेस किया है प्लानिंग कमीशन को। तो प्लानिंग कमीशन को हटाकर नीति आयोग बनाया गया था एक जनवरी 2015 को। नेक्स्ट आता है जीएसटी कब इंप्लीमेंट किया गया था भारत में? तो जीएसटी जो है फर्स्ट जुलाई 2017 में अप्लाई हुआ था भारत के अंदर। उस टाइम उसके बाद से वैट ख़त्म हो गया था और मुख्य जो आइटम्स होते हैं उन पे वैट ख़त्म हो गया था और जीएसटी लागू हो गया था। फिर नेक्स्ट आता है जो फर्स्ट बैंक है to be nationalised in India was, तो सबसे पहला बैंक कौन सा था जिसको नेशनलाइज किया गया था? तो वो था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which of these is not a money market instrument, तो इनमें से कौन सा एक मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट मुद्रा बाजार का एक साधन नहीं है? ट्रेजरी बिल्स हैं, कमर्शियल बिल्स हैं, इक्विटी शेयर्स हैं या सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट हैं। तो उसका सही जवाब है इक्विटी शेयर्स। तो जो शेयर्स हैं वो अपने आप में एक मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट नहीं है। First Indian to receive the Nobel Prize, तो पहले भारतीय कौन थे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था? तो जो पहले भारतीय थे वो थे रविंद्रनाथ टैगोर। तो रविंद्रनाथ टैगोर ऐसे पहले भारतीय थे जिनको लिटरेचर के लिए नोबेल प्राइज़ 1913 में, 1913 में दिया गया था। नेक्स्ट आता है जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत में वो क्या है? पद्मश्री है, पद्म भूषण है, पद्म विभूषण है या भारत रत्न है। तो भारत रत्न जो है वो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। नेक्स्ट आता है रमन मैग्सेसे अवार्ड को is often called the Asian equivalent of. तो रमन मैग्सेसे अवार्ड जो कि फिलीपींस के एक प्रेसिडेंट हुआ करते थे या प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, उनके नाम से पड़ा रमन मैग्सेसे अवार्ड। तो ये एशिया का इक्विवेलेंट है किसका? नोबेल प्राइज़ का। तो नोबेल प्राइज़ के इक्विवेलेंट ही माना गया है रमन मैग्सेसे अवार्ड को। तो Nobel Prize, Pulitzer Prize, Oscar award या ग्रैमी अवार्ड, तो नोबेल प्राइज़। तो नोबेल प्राइज़ इस तरह से हम पूरे दुनिया के लिए हालांकि होता है, लेकिन मिलता अक्सर यूरोपीय देशों के लोगों को ही है।
तो रमन मैग्सेसे अवार्ड ये एशियन इक्विवेलेंट है, इसमें सिर्फ एशिया के देश ही शामिल होते हैं और एशिया के देशों में से ही किसी पर्सन को रमन मैग्सेसे अवार्ड या किसी ऑर्गेनाइजेशन को रमन मैग्सेसे अवार्ड मिलता है। फिर नेक्स्ट आता है साहित्य अकादमी अवार्ड, जो फर्स्ट अवार्ड किया गया था, कब किया गया था? 1954 में। तो सबसे पहले 1954 में साहित्य अकादमी के अवार्ड को दिया गया था। नेक्स्ट आता है कि who was the first recipient of Bharat Ratna. तो भारत रत्न के सबसे पहले रेसिपिएंट कौन है? तो भारत रत्न जो सबसे पहले मिला था वो सी राजागोपालाचारी को मिला था। ना तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन को मिला है, ना सी वी रमन जी को, ना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। तो सी राजागोपालाचारी वो फर्स्ट पर्सन थे जिनको भारत रत्न मिला था। तो गाइज़ ये थे 25 क्वेश्चंस। आपके इनमें 25 क्वेश्चंस में से कितने सही हुए हैं, कितने गलत हुए हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई भी आपका सजेशन है, तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.